हालो बच्चो मैं डॉक्टर जीतेंद्र मीना अपने विद्धय की तरब से हम लेके आए हैं छोटे-छोटे conceptual टैप जो टॉपिक्स जो कुछ-कुछ concepts होते हैं में से काफी important है यह neat वगरा कई कई exams में काफी importance रखते हैं चोट-चोटे क्लिप्स में हम चोट-चोटे concepts के बारे में बात करेंगे और आज हम लेके आये हैं genetically engineered insulin हमें देखेंगे कि insulin क्या होता है और इसको genetically कैसे इंजिनीर करके बनाया जाता है ठीक है सबसे पहले हम यह जो बात करेंगे बात करेंगे कुछ छोटी सी हिस्ट्री के बारे में यहां बात करें तो शार्पे और शार्फर जो शेफर जो है यह दो साइंटिस्ट है इन्होंने सबसे पहले यह बताया कि बही जो insulin है वो उसके failure जो लेंगरेंस isolated cells से जो release होता है उसके failure की वज़ा से जो है वो diabetes जो है वो cause होता है तेक था cause of diabetes जो है उन्होंने बताया और उसको नाम भी insulin इन्होंने ही दिया दो तीज़े धान रखने वाली है शारपर और शारपर जो है इन्होंने नाम दिया है और यह बताया भी है कि diabetes जो है इसे की वज़े से होती है दूसरी बार बैटिंग और बैस्ट यह दूसरे साइंटिस्टे जो पहली बार जो है डॉग से हम बात करें तो आर्टिफीशिली इंसुलिन को एक्स्ट्रेक्ट किया और यूज किया फॉर दे हम बात करें तो diabetes और यहीं पर जो है मैकलियोड की help से किया और बाद में बैटिंग और मैकलिय की कलेक्टिव एफर्ट से उन्होंने जो है इसको यूज किया as a cure of diabetes ठीक है और इसी के लिए उन्होंने नॉबल प्राइज उनको नॉबल प्राइज मिला तो यह चोटी सी हिस्ट्री है ठीक है जिसमें श्यार्पय और सैफर ने जो है वो डिसकोवरी की थी इसकी एक तरीक इंसुलीन था उसके सारी कई सारी क्योंकि जिसको अलग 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 अनिमल से निकाल के आपने जो इसको इन्सको किया तो ऑवियसली वह एक तरीके से जीनॉप प्रड़क्त हो गया जीनुप मतलब अलग अलग इस पीसीज में इंट्रेश स्पीचीज यूज किया गया है तो उसके कई सारे allergic effects भी होते हैं जी से केमिकल दवाईयों के बहुत सारे effects होते हैं वैसे भी उसके effects होते थे उसके बाद में इसको finally यgio है Artificial लेली ली नाम के एक American company ने बना करेंगे लेकिन उस से फेले बात करेंगे आशुनली नेच्रेल रही की नेचरल इंसुलीण कि लेला होता है तो बेसिकले नेचलल question insuline जो है वोगी गुला और यह आप और आपको पता है कि polypeptide change जो होता है protein change होती है और इनमें A chain के अंदर 21 amino acids और B chain के अंदर 30 amino acids होते हैं तो यह natural insulin का एक structure था जिसमें दो chain है एक A chain है एक B chain है और दो दोनों जो chains है यह disulfide bonds के तुरू जूड़ी हो यह A chain हो गई और यह B chain हो गई और यह disulfide bonds हो गई क्या होगा है bond जिनके तुरू है आपस में जूड़ी होगी ठीक है तो यहाँ पर इस तरीकी से insulin हो गया अब यहाँ पर इसको और इसको और देखें जैसे कि यहाँ पर इसको हमारा फाइनल इंसुलीन मैच और इंसुलीन जिसको हमने बता है A और B दो चेंज है और डाइसाइल सुलफाइड बॉन्स के तुरू आपस में जूड़ा होगा है बट अगर हम सको इनिशली देखें तो जब यह बनता है तो प्रविसली यह जो है वो प्रो इंसुलीन की फॉर्म में होता है किस फॉ नहीं मतलब यह फंक्शन परफॉर्म नहीं कर सकता जब इसका मैचुरेशन होता है तो उस दौरान की कोईलिंग के साथ में इसमें डाइसलफाइड बॉन्स बनते हैं और सीचेंज जो है वो अलग हो जाती है इससे और इसमें से यह निकल के आता है जिसको हम बोलते हैं नेचरल इंसुरीन हुआ अब इसमें दिक्कत यह है कि यह कई सारे अलग अलग जीन्स और की वजह से और जो है इसका जो कि नेचरल जो हम बात करें तो फॉर्मेशन है वो उसमें क्या होता है कि इंट्रॉंस बढ़ते हैं बीच में इंट्रॉंस क्या होता है नॉन इस वजह से यहां पर इसको जैनेटिकल इंजिनियर करना काफी डिफिकल्ट हुआ इसकी इन की बात करें तो आटिफिल इन्सुलिन बनाने के लिए कि पहले बात तो यह कि यहां पर जीन जो है इसका जो है वह वह 11 पर होता है ठीक है और यहां पर यह दूसरी बात की प्रो करना पॉसिबल नहीं है क्यों क्योंकि इसमें जो जितने भी जो हम बैक्टरिया वगरा यूज करते हैं जिव जनेटिकल इंजिनियरिंग के अंदर उसमें क्या होता है जो इसको बनाया उन्होंने क्या किया कि दो नो जो दो चेंस थी हमने बता है एचेन और बीचेन दो चेंस को इंडिविजुली उन्होंने जो है जनेटिकल इंजिनियर किया और उसके बाद में उसको बाहर उनके बीच में डाइसलफाइड बोन से मना के उसको असेंबल कर दिया तो उन्होंने क्या किया विदे फास्ट प्रपेर्ट टू डीने सिक्वेंचेस को अर्ड़ अगला बिफरेंड़ूस कर दिया एक प्लास्मेड के अंदर सैपरेटी और उन्होंने उसको ऑप्टेन किया जैसे कि यह जीन था यह जीन बने इसकी वज़य से बीच बने की जो सीजीन वाला जीन था उनको उन्होंने नहीं लिए क्योंकि वो प्रो इंसलुन में होता है उ जीन लिया और बीजीन लिया प्लाजमिट के साथ मुनों ने रिकॉमेडेंट डिये ने बनाया और होस्ट के अंदर एंटर करवा दिया तो इस वाले होस्ट से बनके आया है चेन ए और दूसरी तरफ जो है दूसरा जो होस्ट है उस होस्ट से बनके आया है चेन भी और उन्हो कंपनी ने हम बात करें तो 83 के अंदर जो यह बनाया और यह एक मैथड है जिसके तुरू क्या है कि मैचुरेशन की रिक्पारमेंट नहीं है और दूसरी बात जो प्रॉब्लम थी इंट्रॉन मीडियेट जो हम बात करें तो जो इंट्रॉन मीडियेट जो ट्रांस्क्रेप्शन जो जो प्रोकेरियोड से बैक्टरिया नहीं कर पाते उसका एक सलूशन था और इस तरही की से बनाया जाता है आटिफिशली जो बात करें तो जनेटिकली जो इंसुलीन है आटिफिशल जनेटिकल प्रडॉक्शन ओफ इं ने कंसेट्स के साथ थैंक्यू